एआई का सेक्टर काफी ज्यादा पावरफुल हो रहा है दिन ब दिन, हर बड़ा जाइंट इसके अंदर इन्वेस्ट कर रहा है और हर बड़ा जाइंट अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को इंप्रूव करने के लिए एआई की हेल्प ले रहा है। और अगर एआई की बात करें तो बहुत सारे कॉइन्स मार्केट में ऐसे हैं जो काफी ज्यादा चर्चित चल रहे हैं एंड यस, उनकी ग्रोथ काफी ज्यादा तगड़ी हो सकती है इस आने वाले बुल रन के अंदर, क्योंकि ये बुल रन पूरा का पूरा एआई, सोलाना, मीम कॉइन्स इन सबको लेकर काफी ज्यादा चर्चा के विषय में रहेगा। तो आज का वीडियो सिर्फ और सिर्फ बेस्ट एआई कॉइन्स को लेकर है और बेस्ट एआई का मीम कॉइन कौन सा है या फिर कौन से वो सारे कॉइन्स हैं जो आप लोग को next level growth of profit दे सकते हैं, उसके बारे में चर्चा के लिए रहेगा। तो जरूर वीडियो को पूरा एंड तक देखना और एआई कॉइन्स की ग्रोथ क्यों हो सकती है इसके बारे में सारी चीजों को समझने की कोशिश करना, ताकि आप लोग के लिए ये वीडियो इंफॉर्मेटिव भी हो और प्रॉफिटेबल भी साबित हो। Yes, welcome back to my channel guys. This is Budhil Vyas and I hope you are doing well and you are healthy too. स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। एआई कॉइन्स की शुरुआत हो और इसके अंदर एफईटी का नाम ना आए, ये कैसा हो सकता है? तो सबसे पहला कॉइन आप लोग नजर में रखेंगे वो है एफईटी, ठीक है। और एफईटी का भी आप सभी लोग जानते हैं कि जो मर्जर हुआ था उस तीन कॉइन्स का, जहां पर AGIX, Singularity NET, Ocean Protocol और एफईटी फेच एआई, इन तीनों का मर्जर होकर एएसआई कॉइन बना था, जिसकी रीब्रांडिंग यानी कि रीनेम होना अभी भी बाकी है। लेकिन यस, नाम रीनेम हो चुका है, सिंबल रीनेम होना बाकी है। एंड इस वजह से मुझे ऐसा लगता है कि एआई की जो नेक्स्ट लेवल ग्रोथ होगी उसके अंदर सबसे अच्छा फंडामेंटली स्ट्रॉन्ग कॉइन जो काम कर सकता है वो होगा एफईटी। जरूर कमेंट बॉक्स में बताना कि आप लोग एफईटी हमारे साथ कितने समय से होल्ड कर रहे हैं, क्योंकि ये कॉइन हमने 0.35 के ऊपर दिया था और फिलहाल के लिए 1.35 डॉलर्स के आसपास चल रहा है। यहां पर अगले कॉइन के बारे में बात करूंगा और वो कॉइन है आपका ओराई चेन। एंड इसके बारे में ज्यादा इंफॉर्मेशन की जरूरत नहीं है, लेकिन सिर्फ इतना सा समझ लो कि ये अपना डिसेंट्रलाइज्ड एक्सचेंज चलाता है, जहां पर एआई कॉइन्स के बारे में काफी ज्यादा रिसर्च और काफी ज्यादा लिस्टिंग के बारे में काम होता है। एंड इस वजह से ओराई चेन की काफी ज्यादा हाइप है मार्केट के अंदर। And O R A I coin अगर आप सर्च भी करोगे ट्विटर के ऊपर तो बहुत सारी इंफॉर्मेशन मिलेगी और बहुत सारे लोग इस कॉइन के ऊपर बहुत ज्यादा बुलिश हैं, जबकि ये कॉइन अगर मार्केट कैप में देखा जाए तो 100 मिलियन से भी नीचे चल रहा है एंड 124 माल मिलियन डॉलर्स की इसकी एफडीवी चल रही है। So it's absolutely a go to coin अगर आप लॉन्ग टर्म के अंदर एआई के अंदर अच्छा बेनिफिट चाहते हैं तो। The next coin is Laika AI. और अगर लाइका की बात करूं तो इनका अपना नया टीजी बॉट जो मार्केट के अंदर नए कॉइन्स के रिसर्च और कॉइन्स के ऊपर डिटेल्स निकालने के लिए काफी ज्यादा ट्रेंड के ऊपर चल रहा है, जिसकी वजह से मुझे ऐसा लगता है कि ये टैप टू वन का जो प्रोजेक्ट है या टैप टू वन की जो नई हाइप चल रही है उसके साथ इंटीग्रेट कर देना और अपने प्रोजेक्ट के अंदर ऐसे फीचर्स लेकर आना जो लोगों को रिसर्च में काम करे, तो ये बहुत बड़ी हेल्पफुल चीज हो सकती है, क्योंकि टेलीग्राम की कम्युनिटी के बारे में आप सभी लोग जानते हैं और प्रोजेक्ट की जो फंडामेंटली स्ट्रांगनेस चीज होती है उस चीज के साथ साथ अगर टेलीग्राम की जो चीजें हैं उसके साथ इंटीग्रेशन कर देना इस प्रोजेक्ट को नई हाइप के अंदर लेकर जा सकता है। तो जरूर आप लोग लाइका एआई के ऊपर भी ध्यान दे सकते हैं। Zero point double zero eight nine के आसपास चल रहा है, 2.5 मिलियन डॉलर्स के आसपास की इसकी मार्केट कैप है। तो ये जरूर उम्मीद करते हैं कि अच्छी खासी ग्रोथ आप लोग को लाइका एआई के अंदर भी देखने को मिल जाएगी। एंड हमने हमारे ट्वीट के अंदर भी इस कॉइन के बारे में मेंशन किया हुआ है, तो जरूर जाकर आप वहां पर भी अंडरस्टैंडिंग ले सकते हैं। The next coin is Tars AI. Tars AI के बारे में अगर मैं बात करूं तो एआई का इकलौता सोलाना चेन के इंफ्रास्ट्रक्चर के ऊपर काम करने वाला कॉइन है एंड सोलाना की हाइप के बारे में आप सभी लोग जानते हैं। तो सोलाना की जो हाइप है उसके अकॉर्डिंग अगर देखा जाए तो Tars AI can be one of the coin जो सोलाना की हाइप के साथ साथ एआई सेक्टर के अंदर अच्छी ग्रोथ दिखा सकता है। एंड आप लोग एक्सचेंजेस की बात करें तो हर एक्सचेंजेस के ऊपर लिस्ट है, जो भी मैं सारे कॉइन आप लोग को बता रहा हूं वो सारे आप MEXC के ऊपर बाय कर सकते हो। तो MEXC का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स के अंदर डाला हुआ है। इसकी भी मार्केट कैप 100 मिलियन से नीचे है। एंड यस, अगर बात की जाए तो आने वाले टाइम के अंदर एआई का अपना सेक्टर बहुत तगड़े मार्केट कैप के ऊपर होगा, तो ये जरूर आप एआई के ऊपर फोकस करना। एंड एआई के कुछ कॉइन्स जो आप लोग के पास है वो जरूर मेरे को बताना। The next coin is AI pad. ये 5 मिलियन डॉलर्स की मार्केट कैप, बहुत ही छोटी मार्केट कैप के ऊपर चल रहा है और अपने लॉन्च पैड्स के ऊपर काम करता है। तो अगर एआई के जो कॉइन्स होंगे वो ऐसे लॉन्च पैड्स के ऊपर आने लगेंगे जिसकी वजह से एआई पैड की काफी ज्यादा हाइप बढ़ सकती है। एंड इस वजह से मैंने एआई पैड को भी इंक्लूड किया है। इन सारे कॉइन्स में से काफी ज्यादा छोटा कॉइन है, लेकिन यस अगर रफ्तार की बात की जाए तो बहुत ज्यादा रफ्तार ये आप लोग को आने वाले टाइम के अंदर दिखा सकता है, तो जरूर एआई पैड को भी नजरों में रखना। This is the meme coin जो काफी ज्यादा ट्रेंड पर भी था, लेकिन यस एआई के ऊपर था। आपने बहुत सारे मीम कॉइन्स अभी पिछले ही कुछ दिनों के अंदर देखे हैं जो एआई के ऊपर हाइप में चल रहे थे, लेकिन Turbo can one of the coin जो सारे एक्सचेंजेस के ऊपर लिस्टेड है, लेकिन मार्केट कैप की बात की जाए तो 1 बिलियन से काफी ज्यादा नीचे चल रहा है, 650 मिलियन डॉलर्स की मार्केट कैप है, लेकिन ये आने वाले टाइम के अंदर एज अ मीम कॉइन काफी अच्छी ग्रोथ ले सकता है एआई सेक्टर के अंदर, तो जरूर इसके ऊपर भी आप लोग नजर बना करके रख सकते हो। I have explain each and every coin about AI. And Arkham की अगर मैं बात करूं तो आप लोग को ज्यादा एक्सप्लेनेशन देने की जरूरत नहीं है। Arkham intelligence is the only project जो एआई की मदद से आप लोग को हर एक वॉलेट, हर एक ब्लॉकचेन और हर एक कॉइन की या हर एक बड़े कोई भी ब्रांड हो उस ब्रांड की सारी इंफॉर्मेशन दे देता है कि कौन कितनी बाइंग कहां पर कर रहा है। ना आप सभी लोग जानते हैं कि जितने भी बड़े जाइंट्स हैं, जितने भी बड़े-बड़े नाम है आज के दिन मार्केट के अंदर, वो सारे के सारे एआई की तरफ फोकस कर रहे हैं, एआई की तरफ अपने जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको मूव करने की कोशिश कर रहे हैं, इंटीग्रेट करने की कोशिश कर रहे हैं। एंड इसकी वजह से एआई का काफी ज्यादा परचम हो सकता है इस आने वाले बुल रन के अंदर एंड बहुत तगड़ी हाइप आप लोगों को देखने को मिल सकती है। Let me know in the comment section कि कौन सा एआई कॉइन मैंने मिस कर दिया है या फिर कौन से वो बेस्ट एआई के कॉइन्स हैं जो आप लोग होल्ड कर रहे हैं लॉन्ग टर्म के लिए।
आई होप कि आप लोग को ये पूरा वीडियो मजेदार भी लगा होगा, सारी अंडरस्टैंडिंग हुई होगी। कौन से बेस्ट एआई के कॉइन्स आप लोग होल्ड कर रहे हैं वो आप Comment Section में बताएंगे, लेकिन कौन से वो सारे कॉइन्स जो मैंने आज बताए हैं उनमें कौन सा आपको बेस्ट लगा वो भी जरूर कमेंट करके बता देना। आज के लिए बस इतना ही, जल्दी मिलेंगे एक नए वीडियो के अंदर, तब तक के लिए tata bye bye, have a nice day, जय हिंद जय भारत।